तो दोस्तों, state bank of India SBI देश की जानी मानी बैंक। ये बैंक में अगर जाना है तो अपने रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि ये बैंक में लंबी लंबी कतारें लगी रहती है हर एक काउंटर पे। साथ ही साथ ये बैंक के स्टाफ में, ज्यादातर स्टेट बैंक के स्टाफ में अपने को अलग लेवल का घमेंड नजर आता है। वहां के सिक्योरिटी गार्ड में भी अपने को एक अलग टाइप का घमेंड नजर आता ही है। लेकिन फिर भी हम state bank of India में जाना पसंद करते हैं, क्योंकि ये बैंक है अपने देश की nationalised bank, public sector bank है। क्योंकि यहाँ पे अपने को लगता है कि अपने पैसे जो है वो सुरक्षित रहने वाले हैं, सेफ रहने वाले हैं, इसलिए हम state bank of India में अकाउंट ओपन करते हैं, ताकि अगर अपने को कभी कर्जा भी लेना हो तो state bank of India के कर्जे का ब्याज रेट है वो कम है, इसलिए हम वो बैंक में बिल्कुल जाना पसंद करते हैं, भले ही इतनी भीड़ हो हम जाते ही है। ऐसे ही एक ग्राहक थे जिनका नाम था सुनील मैती। ये भी स्टेट बैंक में उन्होंने अपना अकाउंट ओपन किया था। उनके साथ क्या हादसा हुआ था, वो सुप्रीम कोर्ट में क्यों पहुंच गए थे, आइए करते हैं हम उस बारे में डिटेल में बातचीत। तो नमस्कार, मेरा नाम है राकेश और आप मुझे देख रहे हो टैक्स JUNCTION पे, और मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट अपडेट्स ही देते रहता हूं। तो करते हैं हम वो बात वो ग्राहक की, उसके लिए मैं आपको लेके जाऊंगा वो जो केस हुआ है, जो सुप्रीम कोर्ट में वो लेके गए हैं ग्राहक, उनके केस के ऊपर मैं आपको लेके जाता हूं। तो ये ग्राहक का नाम था सुनील कुमार मैती। ये state bank of India को लेके पहुंच गए थे सुप्रीम कोर्ट। एग्जैक्टली हादसा क्या हुआ था, इशू क्या हुआ था, तो ये जो कस्टमर है सुनील कुमार मैती, ये सुनील कुमार मैती जो है, इन्होंने जनवरी 2000 में state bank of India में अकाउंट ओपन किया था। यह अकाउंट का नंबर एंड हो रहा था 167 से। 24 फरवरी 2010 को उनको बताया गया कि आपका account number है वो अब बदल गया है और अकाउंट का नंबर अब एंड हो रहा है 732, 732 से उनका अकाउंट का नंबर बन रहा है। 24 फरवरी 2010 को उनका account number जो है वो बदल चुका था। इसके बाद 15 सितंबर 2012 को ये जो सुनील कुमार मैती जो है ये पहुंच गए थे state bank of India में 500 रुपए डिपॉजिट कर रहे। तो वहां का जो स्टाफ है, state bank of India के जो स्टाफ है, उन्होंने सुनील कुमार जी को बोला कि आपका जो account number जो है वो अब बदल चुका है। मतलब ये तीसरा मौका था कि उनका account number है वो बदल चुका है और अब account number जो है वो एंड हो रहा है 504 से। उनके पासबुक उनको दिखाया गया, उनको बोला गया कि आपका account number अब 504 हो गया है। 2000 में खोला हुआ अकाउंट, तब account number अलग था, 2010 में अलग account number दिया गया, 2012 को अलग account number दिया गया। सुनील कुमार 500 रुपए डिपॉजिट करके घर आ गए थे।
उन्होंने ये अकाउंट जो है, ये अमाउंट जो है, उन्होंने नए अकाउंट में डिपॉजिट करी थी। ऑब्वियसली उनको नया नंबर बोला गया था स्टाफ की तरफ से 504 का। इसके बाद ऐसा हुआ कि 16 जनवरी 2013 को सुनील कुमार जो है वो एक चेक लेके गए थे बैंक में और वो चेक उन्होंने तीन लाख रुपए का चेक उन्होंने ये अकाउंट में जमा किया, जो उनको तीसरा वाला account number जो बदल गया है वो account number बैंक ने ही दिया था, उसी अकाउंट में इन्होंने तीन लाख रुपए का चेक जमा भी कर दिया था। सुनील कुमार ने ऐसा बोला कि ये चेक जो है उनको प्रबीर प्रधान करके है, जिनका SBI अकाउंट भी है, उन्होंने ही मुझे दिया हुआ है। जब ऐसा हुआ 16 जनवरी 2013 को तीन लाख का चेक डिपॉजिट करने के बाद सुनील कुमार सीधा स्टेट बैंक में पहुंचे अपना पासबुक जो है उसको अपडेट करवाने, और वो पहुंचे थे 11 दिसंबर 2013 को। पूरे साल भर में लगभग सुनील कुमार जो है बैंक नहीं गए थे, सीधा दिसंबर में गए थे और वहां पे उन्होंने देखा कि अपने अकाउंट में सिर्फ फिफ्टी नाइन रुपीज का बैलेंस है। मतलब तीन लाख रुपए का चेक जो था उनके अकाउंट में जमा नहीं हुआ था, वो जो पांच सौ रुपए भरे थे वो भी उनके अकाउंट में जमा नहीं हुए थे। तो इसके कारण उनको बहुत परेशानी होने लग गई, क्योंकि उनको ऐसा कहना था कि मैंने 16 जनवरी 2013 से लेकर 11 दिसंबर 2013 तक कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है। तो सुनील कुमार मैती जो है उन्होंने इंक्वायरी करी, बैंक ने उनको बताया कि यही ब्रांच में एक अलग आदमी जो है जिनका नाम भी सुनील मैती है, मतलब जिनका अकाउंट में की हम बात करें उनका नाम है सुनील कुमार मैती और दूसरे जो है जिनका अकाउंट का नाम है सुनील मैती, मतलब दो अलग-अलग इंसान है, एक के नाम में कुमार इंक्लूड है। तो बैंक ने उनको ऐसा बताया कि ये जो ये बैंक में दूसरे सुनील मैती नाम के इंसान है और इनका account number है वो 504 से एंड हो रहा है। ये account number जो है वो आपको गलती से स्टाफ की तरफ से दिया गया है और आपका account number जो है जो आपको 15 सितंबर 2012 को जो दिया गया account number है वो आपको गलती से दिया गया है। मतलब ये जो 504 का जो तीसरा account number इनको बोला गया था वो एक्चुअली सुनील मैती का था, बल्कि सुनील कुमार मैती का account number जो था वो एक्चुअली 732 ही होने वाला था, लेकिन उनको अलग account number बैंक के स्टाफ की तरफ से ही बोला गया और इसलिए उन्होंने वो अकाउंट में तीन लाख रुपए जमा कर दिए थे। अब सुनील मैती जो है जिनके अकाउंट में गलती से पैसे आए थे सुनील कुमार मैती के, उन्होंने क्या किया, उन्होंने 25 जनवरी 2013 और 28 जनवरी 2013 को एक लाख और दो लाख करके पूरे के पूरे तीन लाख जो उनके अकाउंट में गलती से जमा हुए थे सुनील कुमार के, वो सुनील मैती ने निकाल दिया अकाउंट से। अब तीन लाख रुपए उन्होंने निकाल दिए, लेकिन सुनील कुमार मैती जो है वो परेशान हो गए। उन्होंने बैंक को घड़ी घड़ी लेटर लिखना जारी किया।
उन्होंने इसके बाद बैंक की तरफ से कोई जवाब नहीं आया, इसलिए उन्होंने कंज्यूमर फोरम का दरवाजा खटखटाया। कंज्यूमर फोरम जो है, डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर फोरम जो है, उन्होंने सुनील कुमार मैती के साइड से डिसीजन भी दे दिया था। तो बैंक जो है ये फैसले से नाराज हो गई थी और state bank of India जो है वो पहुंच गई थी स्टेट कंज्यूमर कोर्ट में। राज्य के कंज्यूमर कोर्ट में state bank of India Sunil Kumar Maiti जो है उनको लेके पहुंच गई थी। अब यहाँ पे पहुंचने के बाद जो है स्टेट कंज्यूमर फोरम जो है उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला था, उन्होंने भी बट ऑब्वियस है सुनील कुमार मैती के फेवर में ही डिसीजन दिया था, लेकिन उन्होंने अलग-अलग मुद्दे रखे हुए थे ये केस में। उन्होंने सबसे पहले ऐसा बोला कि state bank of India जो है उनके पास दो लोगों का अकाउंट है, सुनील कुमार मैती और सुनील मैती। लेकिन यहाँ पे उन्होंने ऐसा बोला था कि सुनील कुमार मैती का सिग्नेचर अलग होगा डिपॉजिट स्लिप पे अगर करेंगे तो, और सुनील मैती अगर डिपॉजिट स्लिप बनाएंगे तो उनका सिग्नेचर अलग रहेगा। तो ये जो तीन लाख का जो चेक है उसके ऊपर जो स्पेसिमेन सिग्नेचर जो है, जो डिपॉजिट स्लिप पे जो साइन करते हैं, वो साइन जो है सुनील कुमार मैती की है, वो मैच हो रही है। दूसरी बात यहाँ पे एक स्टेट कमीशन ने ऐसी बोली थी कि जो सुनील मैती जो है, सुनील कुमार मैती जो है, वो जनरली क्या करते हैं, इंग्लिश में ही साइन कर पाते हैं, सिग्नेचर जो है वो हमेशा इंग्लिश में ही करते हैं। लेकिन ये जो सुनील मैती है जिनके अकाउंट में गलती से पैसे जमा हुए थे, वो जो साइन करते हैं वो बंगाली में ही करते हैं, उनको इंग्लिश आती नहीं है। तीन लाख रुपए उनके अकाउंट में जमा हुए, वो उनको निकालना आता है, लेकिन साइन जो है वो बंगाली में ही कर पाते हैं। तो ये बात स्टेट कमीशन ने सामने से बोल दी थी। यहाँ पे आगे भी बोला गया था स्टेट कमीशन की तरफ से कि जहां से जो सोर्स से, जहां से उनको चेक मिला था, वो चेक देने वाले इंसान का नाम भी सुनील कुमार मैती ने बोल दिया था। मतलब सुनील कुमार मैती इतने क्लियर थे कि ये जो तीन लाख रुपए आए हैं मुझे किससे मिले हैं ये भी उनको पता था और उन्होंने ये क्लियरली बोल दिया था। लेकिन जो दूसरे थे सुनील मैती, जिनके अकाउंट में गलती से पैसे जमा हुए थे, वो सैलरीड पर्सन थे, वो नौकरी पेशा करने वाले पर्सन थे, तो उनके पास ये तीन लाख रुपए कहाँ से आए वो बताने के लिए उनके पास कोई भी जवाब नहीं था, कहाँ से उनको पैसे आए, और अगर पैसे आए हैं तो उन्होंने जवाब देना चाहिए। आगे स्टेट कमीशन ने ऐसा बोला था कि ये नेचुरल है कि कोई भी इंसान जो है अपना नाम जो है डिपॉजिट स्लिप पे ठीक से लिखेगा। अगर आपका नाम सुनील कुमार है, जैसे मेरा नाम राकेश है, अगर राकेश कुमार होता तो मैं राकेश कुमार ही लिखता था, मैं सिर्फ राकेश नहीं लिखता था। तो state bank of India ने बोला था कि कोई भी इंसान जो है अपना पूरा नाम लिखेगा डिपॉजिट स्लिप पे। जैसे सुनील कुमार मैती जो है उन्होंने अपना नाम सुनील कुमार मैती ही लिखा था, सुनील मैती ऐसा नाम नहीं लिखा था।
आगे बात ऐसी सामने आई कि बैंक जो है वो हमेशा कोई भी चेक क्लियर करना होता है तो सामने वाले का नाम, account number, अमाउंट और तारीख बिल्कुल चेक करते हैं। चेक में जो भी चीजें हैं वो सारी चेक करते ही है। और ये नेचुरल है कि अगर बैंक को सुनील कुमार मैती के नाम का चेक अगर आया है तो बैंक ने सुनील कुमार मैती के अकाउंट में क्लियर करना था। सुनील मैती अगर ऐसा चेक आया है तो फिर बैंक जो है उसने यहाँ पे एक्चुअली क्लियर सुनील मैती के अकाउंट में चेक क्लियर नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये चेक का नाम जो था वो सुनील कुमार मैती था, तो बैंक ने सुनील कुमार मैती के अकाउंट में ही क्लियर करना चाहिए था। सुनील मैती के अकाउंट में चेक क्लियर करने की कोई भी गुंजाइश यहाँ पे नहीं थी, ऐसा स्टेट कमीशन ने बोला है। साथ ही साथ स्टेट कमीशन ने ऐसा बोला है कि कोई भी इंसान जो है वो सुनील मैती जो है वो इंग्लिश में नहीं लिख पाते हैं। कोई भी इंसान जो है सिर्फ अपना डिपॉजिट स्लिप इंग्लिश में कैसे लिखेगा, उनको सिर्फ बंगाली आती है, उन्होंने इंग्लिश में कैसे क्या डिपॉजिट स्लिप ली, आपने उनके अकाउंट में पैसे कैसे क्या जमा करे, ये बात भी स्टेट कमीशन ने बोल दी थी। सातवीं बात उन्होंने ऐसी बोली थी कि ये जो सुनील मैती जो है और सुनील कुमार मैती ये भी आपस में संपर्क में रहे हैं। सुनील कुमार मैती जो है जिनके पैसे थे और सुनील मैती जिनके अकाउंट में गलती से पैसे जमा हुए थे, उनको सुनील कुमार ने ऐसा बोला था कि आप प्लीज ब्रांच मैनेजर को मिलने जाओ। इन्होंने ऐसा कई बार ब्रांच मैनेजर को मिलने की रिक्वेस्ट करी थी सुनील कुमार ने सुनील मैती को, जिनके अकाउंट में पैसे गलती से आए हैं। लेकिन जो इंसान ऐसा फ्रॉड करना चाहता है, जो जो क्लियर नहीं है चीजों में, वो क्यों जाएगा ब्रांच मैनेजर को मिलने को। इसलिए सुनील मैती जो है इनको टाल रहे थे और वो जाने के लिए मना कर रहे थे ब्रांच मैनेजर को मिलने के लिए। इसके बाद जो सुनील मैती जो थे जिनके अकाउंट में चेक क्लियर हुआ था, वो उनके पास कोई भी डिपॉजिट स्लिप नहीं मिली थी कि उन्होंने चेक डिपॉजिट किया है। ये सारी बातें सामने आ रही थी। मतलब यहाँ पे एक और भी बात स्टेट कमीशन ने बोली थी कि अगर सुनील कुमार मैती को अगर चेक डिपॉजिट भी करना है तो सुनील मैती के अकाउंट में क्यों डिपॉजिट करेंगे, वो उनको उनका account number कैसे मालूम होगा, उनको कैसे जानकारी रहेगी उनके बारे में। ये स्टाफ जो होता है उसने account number दिया है और ऑफिसर जो है उनसे मिले हुए account number पे ही सुनील कुमार मैती ने चेक डिपॉजिट किया हुआ है। लेकिन स्टेट बैंक जो है वो मानने से रही। स्टेट बैंक जो है स्टेट कमीशन के फैसले के अगेंस्ट उन्होंने नेशनल कमीशन का दरवाजा खटखटाया। स्टेट बैंक जो है उन्होंने अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करी, नेशनल कमीशन पहुंच गए। नेशनल कमीशन जो है उन्होंने तो हाइड कर दी थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये जो स्टेट कमीशन का जो फैसला है उसको खारिज कर दिया। उन्होंने क्या किया, state bank of India के रीजनल मैनेजर जो है उनसे सीधा रिपोर्ट मंगवाया 19 मार्च 2019 को। उन्होंने सीधा स्टेट बैंक के रीजनल मैनेजर से आरएम से रिपोर्ट मंगा के उन्होंने अपने तरफ से फैसला दे दिया।
उन्होंने ये फैसला state bank of India के फेवर में दे दिया था। मतलब सुनील कुमार मैती जिनके पैसे का नुकसान हुआ, जिनके फेवर में स्टेट कमीशन में ने भी डिसीजन दिया, स्टेट कमीशन ने डिसीजन देते हुए सारे के सारे प्रूफ्स भी दे दिए थे, उसके खिलाफ नेशनल कमीशन ने फैसला दे दिया था। नेशनल कमीशन जो है उन्होंने सुनील कुमार मैती की कोई बात नहीं सुनी, उन्होंने state bank of India से सीधा रिपोर्ट मंगाया और अपना फैसला दे दिया था। तो इसी बात से सुप्रीम कोर्ट नाराज होते हुए नजर आए थे। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला है कि ये रिवीजन आपने किया कैसे? आप अगर रिवीजन करना चाहते हो, आप इंटरफेरेंस तभी कर पाते हो अगर स्टेट कमीशन जो है उन्होंने कोई गलत तरीके का एविडेंस लिया हुआ है, या फिर उन्होंने गलत तरीके से कोई अप्रेजल किया हुआ है, या फिर स्टेट कमीशन जो है जिनका ज्यूरिसडिक्शन नहीं था उन्होंने वहां पे कोई डिसीजन दिया है, उन्होंने कोई इलीगल डिसीजन दिया है, तो ही नेशनल कमीशन जो है ऐसे रिवीजन वाले फैसले ले सकती है। नेशनल कमीशन अपने हिसाब से सीधा रिवीजन नहीं कर सकती है, ये बात सुप्रीम कोर्ट ने बोली है। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला है कि सेक्शन 21 बी जो होता है नेशनल कमीशन को उन्होंने बोला है सेक्शन 21 बी जो है वो लिमिटेड है कि आप किसी कभी भी आप रिवीजन अगर करना चाहते हो, स्टेट कमीशन ने अगर कोई फैसला दिया है उसको अगर आप बदलवाना चाहते हो तो कभी बदलोगे जब स्टेट कमीशन जो है उनके पास जो पावर था, ज्यूरिसडिक्शन था, वो उन्होंने एक्सरसाइज नहीं किया है, या फिर उनके पास जो ज्यूरिसडिक्शन दिया था वो, वो करने को फेल हो गए थे, उसके ऊपर एक्शन लेने को फेल हो गए थे, या फिर उन्होंने इलीगली या फिर कुछ इरेगुलर कुछ काम किया है, तो ही आप इसमें इंटरफेयर कर सकते हो। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल कमीशन को खड़े बोल सुनाए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा बोला है कि आपने ऐसा state bank of India का रिपोर्ट मान लिया और आपने जो सुनील कुमार मैती है उनको जिम्मेदार ठहराया, उनको ऐसा बोला कि ये सब आपके कारण ही हुआ है, आपने आपका पासबुक जो है अपने सेफ कस्टडी में नहीं रखा था या आपके निग्लिजेंस के कारण हुआ है, इसमें सारी आपकी गलती है, ऐसा आपने उनको बोला है। उनको ऐसा बोला कि आपने रॉन्ग account number आपने खुद ने इंटेंशनली लिखा है, ऐसा भी सुनील कुमार मैती को नेशनल कमीशन ने बोल दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो नाराज हो गए। उन्होंने बोला कि आपकी ये जो बातें हैं ये सारी काल्पनिक बातें हैं, ऐसा कोई भी कस्टमर नहीं होता कि जिसको दूसरे कस्टमर का account number मालूम हो, भले नाम सेम हो लेकिन account number हार्डली कोई किसी का जानता है, खुद का account number अपने को याद नहीं रहता, अपन घड़ी घड़ी देख के ये करते, तो किसी और का account number वो लिखेगा और ऐसी चीजें करेगा तो ये मतलब बिल्कुल ही पॉसिबल ही नहीं है जो नेशनल कमीशन ने रीजन दिए हुए थे। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने वही बोला है कि account number किसी और का मालूम ही नहीं होगा जब तक बैंक ऑफिसर नहीं देगा, आपके पास बैंक account number होता ही नहीं है। तो सुनील कुमार, सुनील मैती जो है जिनका account number जो है वो account number जो है वो सिर्फ बैंक ऑफिसर को ही मालूम किया रहेगा। कोई भी सेन पर्सन, मतलब कोई भी, मतलब सेन इन द सेंस समझदार आदमी जो होता है वो कैसे किसी भी कैश या फिर चेक ऐसे डिपॉजिट नहीं करेगा। अगर आपको पता है कि यह account number किसी और का है और जिसका नाम अलग है, सेम अपने जैसा नाम है लेकिन उसका account number अगर अलग है, अपने को अगर मालूम है तो फिर हम क्यों ऐसे अकाउंट में पैसे डिपॉजिट करेंगे। अपन अपना account number उल्टा ज्यादा ध्यान से लिखेंगे। अगर अपने को पता है मेरे जैसा ही नाम किसी और का है तो मैं क्या करूंगा, मेरे जैसा नाम होगा तो मैं ज्यादा ध्यान देके लिखूंगा कि ये क्या, क्या है करके। लेकिन नेशनल कमीशन जो है उन्होंने सीधा का सीधा डिस्ट्रिक्ट और स्टेट फोरम का डिसीजन जो है उसको खारिज करते हुए state bank of India से रिपोर्ट लेके डिसीजन लिया है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट जो है नेशनल कमीशन से नाराज होते हुए नजर आए। सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली क्या किया कि नेशनल कमीशन जो है उनका फैसला जो है उसको रिवर्स कर दिया और बोला कि स्टेट कमीशन जो है उनका फैसला ही यहाँ पे जायज है और स्टेट कमीशन के फैसले के खिलाफ स्टेट कमीशन जो है उसका फैसले को उन्होंने रिस्टोर कर दिया। तो नेशनल कमीशन जो है उन्होंने बहुत बड़ी गलती करी थी। उन्होंने सीधा का सीधा state bank of India से रिपोर्ट मंगा के अपने ओर से डिसीजन दिया, जहां पे सुनील कुमार मैती जिनके पैसे का नुकसान हुआ है उनकी कोई बात भी सुनने को उन्होंने ध्यान नहीं दिया, उन्होंने सीधा अपनी ओर से डिसीजन ले लिया था। तो ये, ये केस में एक्चुअली सामने आ रहा है कि state bank of India की तरफ से बहुत बड़ी गलती हो गई थी कि उनके स्टाफ ने कुछ अलग नंबर दे दिया था कस्टमर को और कस्टमर ने वो अलग नंबर जो मिला है उस अकाउंट में पैसे डाल दिए थे और पैसे किसी और के अकाउंट में बैंक ने बाद में जमा कर दिए थे, लेकिन बैंक जो है अपनी गलती जो है वो मानने को तैयार नहीं था। तो आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज जरूर करिएगा। Take care, have a nice day.